नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्याज फसल में यूरिया खाद के उपयोग के बारे में। प्याज की फसल में यूरिया खाद का उपयोग कब करना चाहिए और कितनी मात्रा में करना चाहिए, इस विषय पर आज का ये वीडियो बनाया गया है। और इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में समझने वाले हैं कि प्याज फसल में यूरिया खाद का उपयोग कब करना चाहिए और कितनी कितनी मात्रा में करना चाहिए। तो पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको ये सारी जानकारी समझ में आ जाए। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल पर नई नई इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। चलिए बात करते हैं अब प्याज फसल में यूरिया खाद के उपयोग के बारे में। तो आप सभी जानते हैं यूरिया खाद के अंदर नाइट्रोजन पाई जाती है और नाइट्रोजन पौधे की ग्रोथ को बढ़ाने का काम करती है, पौधे में पीलापन की समस्या को दूर करने का काम करती है। लेकिन किसान भाइयों, हमारी फसलों में यूरिया खाद का उपयोग करने का भी एक समय रहता है और वह समय निकल जाने के बाद अगर हम यूरिया खाद का उपयोग अपनी फसलों में करते हैं तो उसका रिएक्शन देखने को मिलता है और बहुत ही कम हमें उसका रिजल्ट भी देखने को मिलता है। तो आइए अब समझते हैं कि प्याज फसल में यूरिया खाद का उपयोग कौन से समय पर करना चाहिए और कितनी मात्रा में करना चाहिए। तो देखिए किसान भाइयों, जब आप प्याज की बुआई करते हैं, बुआई के लगभग 25 दिन बाद आप पहली बार यूरिया खाद का उपयोग अपनी प्याज फसल में कर सकते हैं। क्योंकि जब हम बुआई करते हैं तो बुआई के बाद जब फसल 25 दिन की होती है तो उस टाइम पर फसल की प्राथमिक अवस्था चलती है और उस अवस्था में पौधे को नाइट्रोजन की आवश्यकता सर्वाधिक मात्रा में होती है। तो उस टाइम पर हमें नाइट्रोजन यानी कि यूरिया खाद का उपयोग पहली बार करना चाहिए और उस टाइम पर जब आप उपयोग करेंगे तो आपको यूरिया खाद की मात्रा लगभग 30 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से रखना पड़ेगी। आप 30 से 40 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से भी यूरिया खाद की मात्रा रख सकते हैं। इसके आगे जब आपकी प्याज फसल 40-45 दिन के आसपास हो जाती है या फिर 50 दिन के आसपास भी हो जाती है तो उस टाइम पर आपको दूसरी बार यूरिया खाद का उपयोग करना चाहिए। उस टाइम पर भी आपको लगभग 30 से 40 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से यूरिया खाद की मात्रा रखकर आपको प्याज फसल में यूज करना चाहिए। अब किसान भाइयों, जब फसल 50 दिन के बाद 60, पैंसठ, सत्तर दिन की हो जाती है तो उस टाइम पर आपको अपनी प्याज फसल में यूरिया खाद का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसके बाद में प्याज फसल में कंद बनना शुरू हो जाता है। और बहुत सारे किसान भाई तो प्याज की नर्सरी तैयार करने के बाद बुआई करते हैं तो आप नर्सरी तैयार करने के बाद अगर बुआई करते हैं तो पचास साठ दिन पर आपकी फसल में प्याज का कंद लगभग अच्छा बनने लग जाता है। और वहीं अगर आप डायरेक्ट बीज डालकर बुआई करते हैं तो साठ दिन पर ऐसा बढ़िया कंद नहीं बनता है, उसके बाद में बनना शुरू होता है। तो आप साठ दिन की स्टेज पर अगर आपने बीज डालकर बुआई की है तो आप यूरिया खाद का उपयोग उस टाइम पर भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने नर्सरी डालकर फिर नर्सरी की रोपाई की है तो साठ पैंसठ दिन पर आप यूरिया खाद का उपयोग ना करें। उसके बाद में आपको करना चाहिए कैल्शियम नाइट्रेट खाद का उपयोग। और उस कैल्शियम नाइट्रेट की बात करें तो उसके अंदर नाइट्रोजन पाई जाती है, कैल्शियम पाया जाता है, तो आपकी फसल को मजबूती भी देगा और नाइट्रोजन जो कि नाइट्रेट फॉर्म में पाई जाती है वो आपकी फसल की ग्रोथ भी बढ़ाएगी, उसका रिएक्शन आपको नहीं मिलेगा। तो आपको साठ पैंसठ दिन पर यूरिया खाद का उपयोग कम करना चाहिए, उसकी जगह पर आपको कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि समय निकल जाने के बाद में यूरिया का उपयोग करने से रिएक्शन भी होता है और हमें अच्छी पैदावार भी नहीं मिलती है। तो आप इस बात का खास तौर पर ध्यान रखें कि प्याज फसल में साठ पैंसठ दिन की स्टेज के बाद में आप यूरिया खाद का उपयोग कम से कम करें और कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करें, तो आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे और पैदावार भी अच्छी निकलेगी। इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। उम्मीद रहेगी आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।